दोस्तों स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी तैयारी को बेहतरीन और शानदार तरीके से कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं alp technician के लिए। बेसिकली मैं आपसे कहूंगा जो समझदार बच्चा होगा ये सारी चीजें जानता होगा कि भाई एग्जाम चाहे जो हो, पढ़ तो आप वही रहे हो, तो हर जगह आपको ये चीजें काम देने वाली हैं। जैसे कि यहाँ पे लिया लिखा है alp technician, लेकिन जो आने वाली सेल की वैकेंसी, एनपीसीआईएल की वैकेंसी, सब में ऐसा थोड़ी है कि फिटर से बाहर कारपेंटर का प्रश्न पूछ देगा, पूछेगा तो फिटर का ही। तो सारे जो भी बच्चे आगे कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो इस क्लास से जुड़ सकते हैं। हमारे मेन फोकस रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर, और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये मैं कराऊंगा विथ एक्सप्लेनेशन मैं आपको कराने वाला हूं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि बस प्रश्न पढ़ा उसका आंसर बता दिया। जहां पर जो भी एक्सप्लेनेशन जरूरी होगा वो सारा कुछ एक्सप्लेनेशन मैं आपके साथ करूंगा। तो जल्दी से एक बार सभी बच्चे सेशन को शानदार तरीके से लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, हमारे साथ जुड़ जाएंगे और फिर उसके बाद हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर रहे होंगे। ठीक है भाई, चलिए एक बार मैं जल्दी से आप लोग का नाम ले लेता हूं। alp लवर अखिलेश कुशवाहा, बहुत बहुत शानदार भाई। ठीक है, जोश जुनून आपका देखने में तो बहुत शानदार लग रहा है। alp लवर आपने लगा दिया है अपने नाम के आगे। दीपक कुमार, ठीक है, अनेक अंकित गुप्ता, रेलवे वाले, रेलवे वाले बहुत ढेर सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जल्दी से सभी लोग यार एक बार सेशन को लाइक कर दो, शेयर भी कर दो अपने ग्रुप्स में कि भाई जो है हमारा क्लास है शुरू हो चुका है। जल्दी से आप लोग एक बार जुड़ जाइए, और ताकि जो क्या है प्रश्नों को प्रश्नों को उत्तर देने में आपको आनंद आए। ठीक है, ताकि प्रश्न का उत्तर देने में आपको आनंद आए और आप खुद देख पाए कि कितने लोग प्रश्न का जो है सही जवाब दे पा रहे हो, कितने लोग नहीं दे पा रहे हैं। ठीक है भाई, तो जल्दी से एक बार जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपने सेशन को शुरू कर रहे होंगे। उसके पहले मैं बता दूं कि भाई जो लोग नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए। थियरी का यहां पर हम लोग यूट्यूब पर क्या करेंगे, पूरा क्वेश्चंस करेंगे। थियरी की क्लास हम लोग एप्लीकेशन पर कर रहे होंगे। यहां पर पूरी जो थियरी है, ट्रेड थियरी पूरी पढ़ाई जाएगी। ठीक है, ट्रेड थियरी पूरी आपकी पढ़ाई जाएगी फिटर मशीनिस्ट टर्नर वालों को। अब मशीनिस्ट वाले बच्चे बहुत संशय में रहते हैं कि भाई हमारा होगा कि नहीं। मशीनिस्ट टर्नर में क्या है यार, कुछ शेपर प्लेनर स्लॉटर मशीनें कुछ अलग हैं, सीएनसी है, वो मैं आपको पढ़ा दूंगा अलग से, उसके लिए परेशान मत होइए। और क्लासेस जो है 6 फरवरी से शुरू हो जाएंगी। 6 फरवरी से जो हमारी थियरी की क्लासेज हैं वो शुरू हो जाएंगी। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लेना, रजिस्टर कर लेना और 6 तारीख से क्लास से जुड़ जाना भाई। ठीक है, तो ये आप लोग जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर लीजिएगा थियरी क्लास को। अब आइए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न हमसे क्या पूछा है? पहला प्रश्न हमसे पूछा है निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमापन हेतु प्रयोग में लाया जा सकता है। ठीक है, तो देखिए अब प्रश्न आज सिंपल है, सिंपल से हम लोग सरल प्रश्नों से कठिन प्रश्नों की तरफ बढ़ेंगे, तो परेशान नहीं होना है कि अगर आपको आता होगा अरे यार ऐसे ही प्रश्न हमेशा कराएंगे, नहीं। देखो दोस्तों क्या होता है, लेवल होता है, ठीक है, सिंपल टू हार्ड। तो जैसे कि हमारी क्लासेस जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएंगी, थोड़ा सा एक दो क्लास हो जाएगी, काफी बच्चे हमारे साथ जुड़ जाएंगे, तब उसके बाद हम लोग हार्ड प्रश्नों की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो अब देखो 1500 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान किसके द्वारा किया जाता है दोस्त, या अधिक 1500 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान मेजर करना है तो कौन हमारा प्रयोग किया जा सकता है, पायरोमीटर प्रयोग किया जा सकता है। अब आइए पायरोमीटर के बारे में कुछ समझते हैं। सबसे पहले देखेंगे भाई पायरोमीटर से हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली अब कहीं का भी तापमान मेजर कर लो, लेकिन जो प्रश्न पूछा गया उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पूछा गया कि सूर्य का तापमान मापने के लिए, क्या करने के लिए, सूर्य का तापमान जो है मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, पायरोमीटर का। दूसरा है, दूसरा आपका भट्टी के अंदर, भट्टी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्त, फर्नेस, ठीक है, क्या बोलते हैं, फर्नेस। फर्नेस के अंदर का तापमान मेजर करने के लिए, यानी कि फर्नेस के अंदर का तापमान, यानी कि क्या हो जाएगा, टेम्परेचर, टेम्परेचर इनसाइड फर्नेस, ठीक है, उसके लिए हमारा जो है इसका उपयोग किया जाता है। अब देखिए यहां पर पूछा है 1500 से अधिक, ठीक है, यानी कि 1500 से अधिक, लेकिन इसकी जो एक रेंज होती है वो रेंज क्या होती है भाई, इसकी जो रेंज होती है वो क्या होती है, रेंज भी पूछा जाता है कि कहां से कहां तक टेम्परेचर को मेजर कर सकता है। तो क्या हो जाएगा, 3000 डिग्री सेंटीग्रेड से 7000 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर को क्या कर सकता है, मेजर कर सकता है। कौन, हमारा जो पायरोमीटर, ठीक है। अब देखिए यहां पर कुछ और ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि चिकित्सा संबंधी थर्मामीटर है, यानी कि मेडिकल थर्मोमीटर है। तो अगर आपसे पूछे कि भैया मेडिकल थर्मोमीटर का रेंज क्या होगा, तो आप इसको बता पाओगे कि नहीं, क्योंकि नॉर्मल आप लोगों ने घर वगैरह में देखा होगा, इसकी जो रेंज होती है वो क्या होती है, पंचानवे डिग्री फारेनहाइट, यानी कि 95 डिग्री फारेनहाइट से 110 डिग्री फारेनहाइट जो है इसकी रेंज होती है, ठीक है भाई। चलो डीजल मैकेनिक का क्लास दोस्त स्टार्ट है, सुबह एमसीक्यू चलता है और थियरी चलेगी एप्लीकेशन पर 6 फरवरी से। रजिस्टर नहीं किया तो कर लेना। अब थर्मोकपल थर्मामीटर, ठीक है, प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मामीटर और पायरोमीटर। बताओ भाई किसी को पता है तो थोड़ा सा आपके साथ इंटरेक्शन भी रखूंगा मैं, इंटरेक्शन भी रखूंगा ताकि सवाल जवाब आप देते रहो। प्रश्नों का मतलब ही यही है कि आप सवाल जवाब देने का जो है प्रयास करते रहो, ठीक है। चलिए अब बताइए प्लेटिनम प्रतिरोध थर्मामीटर का बताइए और यहाँ पे थर्मोकपल थर्मामीटर का बताइए। बफ नहीं हो रहा है दोस्त, किसी का मैसेज अभी तक नहीं आया, सिर्फ तुम्हारा आया है, तो इसका मतलब आपके नेट में समस्या है, ठीक है। चलिए अब थर्मोकपल थर्मामीटर, प्लेटिनम रेजिस्टेंस, तो प्लेटिनम रेजिस्टेंस होता है माइनस दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड से बारह सौ, बारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। प्लेटिनम रेजिस्टेंस जो है थर्मामीटर होता है वो माइनस दो सौ डिग्री से बारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक मेजर करता है। और थर्मोकपल थर्मामीटर दो सौ, दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड से दिख रहा है कि नहीं भाई आपको? हाँ, दो सौ से कहां तक मेजर करता है भाई? बारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक मेजर करता है। और पायरोमीटर मैंने आपको बता ही दिया कि इसका जो नॉर्मल रेंज होता है वो तीन हजार से सात हजार डिग्री सेंटीग्रेड होता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि डाबसन इकाई का प्रयोग, इसमें मैंने उत्तर नहीं लगाया क्या? तो इसमें उत्तर लगाया है, ठीक है। चलिए, डाबसन इकाई का प्रयोग मिलता है, यानी कि डाबसन इकाई किस लिए प्रयोग की जाती है, किस लिए प्रयोग की जाएगी भाई? तो पृथ्वी की मोटाई मापने में, बताओ पृथ्वी की मोटाई कोई माप पाएगा? नहीं, ठीक है। हीरे की मोटाई मापने में, ओजोन परत की मोटाई मापने में और शोर के मापन में। तो किसको? डाबसन जो है, डाबसन और डेसिबल में कंफ्यूज नहीं होना। जो डाबसन है वो ओजोन परत की मोटाई मापने में प्रयोग किया जाता है, और जो शोर के मापन में यानी कि आवाज का मेजरमेंट करना है, शोर का मेजरमेंट करना है, तो उसकी इकाई क्या है दोस्त? उसकी इकाई डेसिबल है, या जिसे हम लोग डेसीबेल भी कहीं कहीं पर लिखा आपको मिलेगा, डेसिबल या डेसीबेल उसकी इकाई होती है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि प्रकाश की तीव्रता को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? ठीक है, बताइए भाई। प्रकाश की तीव्रता, अब आप मतलब प्रकाश की जो तीव्रता है, जैसे कि सिंपल समझो, जैसे कि आपने एक एसआई यूनिट पढ़ा होगा ल्यूमिनस इंटेंसिटी, यानी कि प्रकाश की तीव्रता, तो वो किसमें मापी जाती है, किसके द्वारा मापी जाती है? जो प्रकाश की तीव्रता है, जो लाइट इंटेंसिटी है, वो किसमें मापी जाती है? कैंडिला में। लेकिन यहां पर आपसे क्या पूछा कि मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है, तो मापने वाले यंत्र को कहा जाता है ल्यूसीमीटर। क्या कहा जाता है दोस्त? बहुत ही शानदार शिव कुमार, आपका उत्तर दोस्त सी दिया है आपने, पता नहीं किस प्रश्न का दिया है। एक मैं आप लोगों से और निवेदन करूंगा दोस्त कि अगर आप प्रश्न का उत्तर लिख ही रहे हैं तो उसके पहले उसका नंबर भी लिखिए। जैसे कि तीसरे प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं तो थ्री का मान के चलिए ए उत्तर है, तो अगर आपको लगता है तीसरे का ए उत्तर है तो इस तरीके से थ्री ए उत्तर दीजिए, ताकि मुझे ये पता चल पाए कि आप जो है किस प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं। ठीक है भाई, चलिए अब क्रायोमीटर, क्रायोमीटर का उपयोग कहां पर किया जाता है? तो मिनिमम टेम्परेचर मापने में, मिनिमम टेम्परेचर मापने में, मेजरमेंट में, मिनिमम टेम्परेचर मेजर करने में। ठीक है, अब बैरोमीटर का उपयोग, बैरोमीटर का उपयोग वायु दाब मापने में, ठीक है, या जिसे वायु दाब आप इसे बोल सकते हो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या करने में? एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या करने में? मेजर करने में, ठीक है भाई, अब देखिए हिंदी इंग्लिश में इसलिए मिक्स करके लिख रहा हूं ताकि हिंदी वाले बच्चों को भी ना कोई दिक्कत ना हो और इंग्लिश वाले बच्चों को भी कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है बताइए सही सुमेलित कीजिए, यानी कि आपको क्या करना है भाई, सही मिलान करना है। यानी कि जो आपको ये इधर क्या दिए हैं, चार ऑप-, चार ऑप्शन दिए हैं और इधर भी क्या दिए हैं, चार ऑप्शन दिए हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसका सही मिलान करना है। तो अब देखो भाई यहाँ पर जो फैदोमीटर का उपयोग होता है वो कहां पर किया जाता है, समुद्र की गहराई को मापने में। फैदोमीटर का उपयोग कहां पर किया जाता है, समुद्र की गहराई यानी कि सी डेप्थ को मेजरमेंट करने में किया जाता है। मैं इधर भी मिला देता हूं। ठीक है, चलिए बैरोमीटर का उपयोग, बैरोमीटर का उपयोग वायुमंडलीय दाब यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर मैंने अभी आपको बताया। तो दूसरे का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अगला है हाइग्रोमीटर, तो हाइग्रोमीटर का उपयोग आर्द्रता को मेजर करने में किया जाता है यानी कि एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी। यहां पर ध्यान रखिएगा जो हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर में क्या है दोस्त, अंतर है। हाइग्रोमीटर का उपयोग आर्द्रता को मेजर करने में और जो आपका हाइड्रोमीटर होगा, जो आपका क्या होगा, हाइड्रोमीटर होगा, उसका क्या करने में किया जाएगा, घनत्व मापने में उसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, और बचा एक अल्टीमीटर, तो अल्टीमीटर का क्या हो जाएगा, ऊंचाई, यानी कि क्या हो जाएगा यहां पर, एल्टीट्यूड। ठीक है भाई, यहां तक कोई दिक्कत कोई समस्या, बहुत ही शानदार आप लोगों के जवाब आ रहे हैं। A four dream LP Rohan ने उत्तर दिया है, बिल्कुल उनका उत्तर यहाँ पर सही है, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही है। चलिए बहुत अच्छा, शुभंकर दास का भी उत्तर सही है। जल्दी जल्दी उत्तर देते रहिए, हम लोग जल्दी जल्दी आगे अपने प्रश्नों की श्रृंखला को बढ़ाते रहेंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है। और एक चीज और आपको बता दूं दोस्त, क्योंकि हमारी ये सीरीज किसकी होने वाली है, रेलवे ALP एंड टेक्नीशियन की। तो टेक्नीशियन में इस तरह के रेलवे जो ALP और टेक्नीशियन की जो परीक्षा है, इस तरह के प्रश्न आपको बेसिक साइंस वाले सेक्शन में भी देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि साइंस है तो फिजिक्स आता है, वहां पर ज्यादातर प्रश्न फिजिक्स के रहते हैं, तो वहां पर इस तरीके से जो मात्रक है, जो यूनिट है, the unit of electric field intensity, unit भी वहां पर आपसे क्या करता है, पूछता है। तो ध्यान से पढ़िएगा, ये मत सोचना भाई कि फिटर का ये नहीं पढ़ा रहे हैं, कहां से है, ये सारा आपको सिलेबस में है। ठीक है, चलिए, हाँ भाई बिल्कुल मिल जाएगी, क्लास की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। और क्लास की पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी, हमारे एप्लीकेशन पर। ठीक है, हमारा ऐप डाउनलोड करना तो सारी समस्याओं का समाधान देखो वही है, वहीं आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी मिलेंगे, वहीं आपको जो भी वैकेंसी आएगी उसका सिलेबस भी मिलेगा, क्लास भी वहीं मिलेगी। और ये जो फ्री पीडीएफ है हमारी इस क्लास की पीडीएफ क्लास नोट्स वाले सेक्शन में जाना, वहां पर आपको मिल जाएगी। क्लास होने के एक से दो घंटे के अंदर आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर ऐप डाउनलोड करना और पीडीएफ, पीडीएफ क्लास नोट्स, ठीक है, इस वाला आइकन के अंदर जाना, तो यहाँ पर डीजल की भी पीडीएफ मिल जाएगी, फिटर की भी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या है भाई बताओ, इसमें से किसी का जवाब आया? ठीक है, ऐप कितने का है? ऐप बिल्कुल फ्री है भाई, बिल्कुल फ्री है। जैसे आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो फ्लिपकार्ट, अमेजन, तो क्या उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का पैसा लगता है क्या? नहीं, जब आप उस पर कोई शॉपिंग करते हो तब उसका पैसा लगता है। तो वैसे ही हमारा एप्लीकेशन है, जो भी और चीजें मिलेंगी बस क्लास का पैसा है दोस्त। बाकी ये सब जितने भी pdf है ये ऑलमोस्ट फ्री है, सब कुछ आपको वहां पर फ्री मिलेगा जो भी हम दे सकेंगे। मॉक टेस्ट भी आने वाले संडे में आएगा, ठीक है, इसके ये संडे जो आएगा इसके अगले संडे मॉक टेस्ट भी आएगा, वो सब भी फ्री रहेगा। एप्लीकेशन डाउनलोड करने का पैसा थोड़ी लगता है दोस्त, ठीक है। वो जब आप उस पर अगर कोई कोर्स लोगे तो उसका पैसा देना होगा। जैसे कि आप अमेजन करते, अमेजन पे कोई आ, क्या देखने का पैसा लगता है कि आप कोई चीज सर्च करके देखते हो तो क्या देखने का पैसा लगता है? नहीं, जब आप कोई चीज खरीदते हो तब देना पड़ता है। तो एप्लीकेशन आप कोर्स लेना है नहीं लेना मत लीजिए, लेकिन जो भी फ्री सुविधाएं मिल रही है उसका लाभ जरूर लीजिए, ठीक है। चलिए, तो यहां पर क्या हो जाएगा भाई, न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या है? न्यूटन प्रति कूलाम। यहाँ पे इसको डोनेट करते हैं ई से, इक्वल टू क्या हो जाएगा, न्यूटन का क्या होता है एफ बाई क्या होता है आपका क्यू। इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब मैं आपसे कुछ एक चीज पूछता हूं। अब देखो यहां पर ये जो सिंबल लगा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है, बहुत ही शानदार चीज बताने जा रहा हूं भाई, ध्यान रखना। किसी भी एग्जाम दोगे उसमें आपको ये चीज जरूर देखने को मिलेगी। अब अगर ये सिंबल है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो कैसी राशि है, कैसी क्वांटिटी है, तो आप कहोगे ये सदिश राशि है सर। सदिश राशि जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वेक्टर, वेक्टर क्वांटिटी। क्या बोलते हैं? वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। इसे हिंदी में क्या, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Vector quantity. अगर मैं आपसे कहूं, एक छोटा सा मैं आपको ट्रिक बता दूं, कुछ जो मेन मेन वेक्टर क्वांटिटी है यानी कि सदिश राशियां हैं, और जो मेन मेन अदिश राशियां हैं यानी कि स्केलर क्वांटिटी है, अगर उसको याद करने का मैं ट्रिक बता दूं आपको पांच मिनट में, तो क्या आप सुनना चाहेंगे? बताइए, क्या आप सुनना चाहेंगे भाई? ठीक है, चलिए चलिए देखिए सवाल जवाब यार यहाँ पे आप बहुत ज्यादा करोगे दोस्तों मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा, ध्यान से समझो मेरी बात को। अगर आपको बहुत सारे प्रश्न हैं तो मैं संडे को डाउट सेशन रख लूंगा, क्योंकि अगर आप ऐसे इस तरह के प्रश्न पूछोगे कि डीआरडीओ में भर पाऊंगा या नहीं तो क्लास डिस्टर्ब होगी दोस्त, ठीक है। तो इस वजह से अगर आपको यहाँ पढ़ना है तो पढ़ने पर ध्यान दीजिए। बाकी जब मैं संडे को क्यू एन ए अपना लेके आऊंगा डाउट वीडियो लाइव, तो उसमें आप अपने प्रश्न पूछ लीजिएगा। ये मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं दोस्त, क्योंकि आप भी अगर प्रश्न पूछते रहते हो तो मुझे भी अच्छा नहीं लगता, ठीक है, अब मैं जवाब नहीं दे पा रहा हूं, तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप थोड़ा सा धैर्य रखें, ठीक है। अब देखिए सर ऐप का नाम एक लड़का पूछ रहा है, तो भाई एप्लीकेशन का नाम यही है, जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारे एप्लीकेशन का नाम है, ठीक है। चैनल का नाम क्या है? Career update by engineer.
Career update by engineer, और यही हमारे एप्लीकेशन का भी नाम है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है दोस्त, बस थोड़ा सा अपनी उंगलियों को कस दो और देख लो। अब देखो यहाँ पर, अब यहाँ पर मैं आपसे कहूं कि सदिश राशि, सदिश राशि जिसे हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। अब इसका ट्रिक सुनो, इसका ट्रिक एक नोट कर लो हल्का से। ट्रिक इसका क्या है भैया, ट्रिक क्या है? अब देखो ये ट्रिक ज्यादातर जो हिंदी वाले बच्चे हैं उन्हीं को काम करेगा, इंग्लिश वाले बच्चों को थोड़ा सा कम काम करेगा, कम समझ में आएगा। जहां पर क्या हो दोस्त, जहां पर आपका क्या हो, पूरा वह हो, यानी कि वह अक्षर हिंदी वाले बच्चे जानते होंगे, जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं थोड़ा सा मैनेज करने का प्रयास करेंगे। जहां पर क्या हो, पूरा वाह हो, वह मतलब समझ रहे हो, वह मतलब वाहन, जैसे कि वाहन है तो पूरा वाह हो, ड़ा हो, ड़ा मतलब समझ रहे हो ना भाई, जहां पर वह हो, ड़ा हो, क्षेत्र हो, क्षेत्र हो, बल हो, ठीक है, बल हो, ऐसी सभी राशियां क्या होती हैं, ऐसी सभी राशियां क्या होती हैं, सदिश राशियां होती हैं। अभी इसका अपवाद एक दो भी लिखाऊंगा तो वो भी लिख लेना, ठीक है। ऐसी सभी राशियां क्या होती हैं, सदिश राशियां। ऐसी सभी राशियां क्या होती हैं, सदिश राशियां। सदिश राशियों को इंग्लिश मैंने यहाँ पे लिख दिया है दोस्त, वेक्टर क्वांटिटी। अब एग्जाम्पल के रूप में देखो, एग्जाम्पल के रूप में देखो, जैसे कि मैं आपसे कहूं कि भाई संवेग है, ठीक है, संवेग, देखो इसमें क्या है, पूरा वाह है ना, तो ये कैसी क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, कैसी राशि, सदिश राशि। मैं आपसे कहूं वेग है तो इसमें भी क्या है, पूरा वाह है। मैं आपसे कहूं भाई क्या है, त्वरण है, तो इसमें भी क्या है, पूरा वाह है। तो ये सभी क्या हो जाएंगी, सदिश राशियां हो जाएंगी। मैं आपसे कहूं विस्थापन है, ठीक है, विस्थापन, विस्थापन, तो ये कैसी राशि होगी, सदिश राशि होगी। अब ड़ा देख लो, ड़ा में क्या है, जैसे कि मैं आपसे कहूं गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण बल, तो ये क्या है, ये भी सदिश राशि है। मैं आपसे कहूं भाई कि बल आघूर्ण, बल आघूर्ण, ठीक है, बल आघूर्ण, ये क्या है, इसमें ड़ा है, तो ये भी सदिश राशि है। इसी तरीके से अगर मैं कहूं भाई और लिख लो, अब देखो क्षेत्र हो गया, तो क्षेत्र हो गया, तो मैं अगर आपसे कहूं चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, तो ये भी क्या है, सदिश राशि है। विद्युत क्षेत्र, यहां पर आपसे देखिए पूछा था ना कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो विद्युत क्षेत्र जो हमारा क्या होगा, सदिश राशि होगा।
विद्युत क्षेत्र होगा। इसी तरीके से जो हमारा बल होगा ये भी क्या होगा, सदिश राशि होगा। जो हमारा भार होगा ये क्या होगा, सदिश राशि होगा। तो इस ट्रिक से कुछ आप सदिश राशियां याद कर पाएंगे। और अभी मैं बता दूंगा अदिश राशियों का भी छोटा सा ट्रिक। तो सर इतना सदिश और जितना अदिश बता रहा हूं वेक्टर वा, स्केलर वाला, उसको याद कर लोगे तो आप एग्जाम में ऑप्शन के हिसाब से प्रश्न को कर पाओगे। ठीक है, कूपन कोड खत्म है दोस्त अब, ठीक है, कूपन कोड अब खत्म है, अब आपको 299 देना पड़ेगा। ठीक है, लगा के देख लेना मास्टर टेन, अगर लग जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो 299 देना पड़ेगा। अब देखिए यहां पर क्या है, यहां पर अदिश राशियों की बात कर लेते हैं। अदिश राशि, अदिश राशि यानी कि स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी। अब इसमें एक ट्रिक याद रख लो। इसका ट्रिक क्या है भाई, इसका ट्रिक है, इसका ट्रिक है उस आर्द्रता, आर्द्रता को चाबी दो। ठीक है, अब आप कहोगे यार ये कैसा ट्रिक है, हमको तो पता ही नहीं, हमारे दिमाग में नहीं घुस रहा कुछ नहीं, उसको उसमें दिमाग ही नहीं लगाना है, बस याद कर लो यार कि उस आर्द्रता को चाबी दो, उस आर्द्रता को चाबी दो। अब यहां पर इसको हम लोग को अलग से इसको क्लासिफाई करके लिख लेना है, जैसे कि उ लिख लेना है, सा लिख लेना है, आ लिख लेना है, द्रा लिख लेना है, ठीक है, ता लिख लेना है, को लिख लेना है, चा, और यहाँ पे वी, वी छोटे में लिख लो ताकि ज्यादा समझ में आए, दिख रहा है चाबी, और यहाँ पर क्या लिख लो, दो। ठीक है, अब इसी से आपका जो है काम हो गया, इसी से आपका ट्रिक बन गया। उ से क्या हो गया दोस्त, उ से हो गया उष्मा, उ से क्या हो गया ऊर्जा, उ से क्या हो गया ऊंचाई। तो ये सभी हमारी क्या है, ये सभी हमारी अदिश राशियां हैं, स्केलर क्वांटिटी है। स से क्या हो गया समय यानी कि टाइम, समय यानी कि टाइम। ठीक है, आ से क्या हो गया आयतन, आयतन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्त, आयतन को इंग्लिश में बोलते हैं वॉल्यूम। आयतन को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, वॉल्यूम। द्र से क्या हो गया द्रव्यमान। ठीक है, क्योंकि वहां पे मैंने ट्रिक में क्या लिखाया था, पूरा वाला लिखाया था, और यहां पर क्या है, आधा है, तो ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, यानी कि मास हो गया। ता से क्या हो गया दोस्त, तापमान हो गया, यानी कि टेम्परेचर हो गया। ठीक है, और को से क्या हो गया, कार्य, यानी कि वर्क। तो वर्क भी हमारा क्या है, वर्क भी हमारा स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है।
चा से क्या हो गया, चाल, यानी कि इसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीड। वहां पे क्या था, वेग था, वेग को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वेलोसिटी। तो चाल हो गई। और यहां से क्या हो गई, एक और लिख लो यहीं पर, चौड़ाई, यानी कि जो विड्थ होती है। कभी कभी मतलब कंफ्यूज करने के लिए आपसे पूछ देता है, जैसे दूरी तो आपको पता है, तो दूरी मतलब क्या है यार, यहां से किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक दूरी है, चाहे उसको लंबाई बोलो, चाहे चौड़ाई बोलो, चाहे ऊंचाई बोलो, लेकिन कंफ्यूज करने के लिए कभी कभी आपसे पूछ देता है, तो मैंने इसलिए ऊंचाई भी लिखा दिया, चौड़ाई भी लिखा दिया। और वी से आपका क्या हो जाएगा, वी से आपका हो जाएगा विद्युत धारा। यही क्या है भैया, अपवाद है उसका, जो हमने सदिश राशि वाला ट्रिक बनाया था उसका क्या है, उसका ये अपवाद है विद्युत धारा, यानी कि करंट लिख लो इंग्लिश में, करंट। और दो से क्या हो जाएगा, दाब हो जाएगा, और यानी दाब को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, प्रेशर, और क्या हो जाएगा, दूरी, यानी कि डिस्टेंस, दूरी यानी कि डिस्टेंस। तो ये हमारी क्या है, ये सभी हमारी स्केलर क्वांटिटी है भाई, इसको याद कर लेना, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, अब यहां पर ध्यान रखिएगा आप लोग, इन सारी चीजों को याद रखना दोस्त, जो उसको बताया यहीं पर लिख भी लेना। इसमें जो यहां पर ये ट्रिक बताया मैंने आपको, जो यहां पर मैंने आपको ये ट्रिक बताया ये वाला, इसका अपवाद लिख लेना। इसका अपवाद, अपवाद को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एक्सेप्शन, एक्सेप्शन यानी कि अपवाद। इसका एक्सेप्शन क्या है दोस्त, विद्युत धारा, विद्युत धारा यानी कि करंट, और आपका क्या है, घनत्व, घनत्व यानी कि जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डेंसिटी, ठीक है, डेंसिटी। तो यहां पर देखो पूरा वह है, लेकिन ये क्या है, सदिश राशि नहीं है, ये क्या है, अदिश राशि है। तो यही आपका इस ट्रिक का अपवाद है, एक्सेप्शन है, इसको आप अलग से लिख लेना, ठीक है भाई, इसको अल-, अलग से लिख लेना। ये सभी क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, ये जो दोनों लिखा है ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। बहुत हो गया इतना एक्सप्लेनेशन आपके लिए, अब आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब देखो ये प्रश्न नहीं टाइप हो पाया इंग्लिश में तो हिंदी में ही है। डेसिबल है ध्वनि की प्रबलता, प्रबलता, अश्व शक्ति क्या है, शक्ति की इकाई, समुद्री मील क्या है, नौसालन, नौ, नौ संचालन में दूरी की इकाई, और सेल्सियस क्या है, उष्मा की इकाई। आपको बता, बताइए कि निम्न में से कौन सा सही से मिलान नहीं है। यानी कि बताओ अगर डेसिबल से क्या कर दें, ध्वनि की तीव्रता को मिला दें, ध्वनि की प्रबलता को मिला दें, तो क्या ये सही है? तो आप कहोगे बिल्कुल सही है, ध्वनि की प्रबलता जितनी ज्यादा रहेगी हमारी डेसिबल उतना ज्यादा रहेगा। अश्व शक्ति क्या है भाई? शक्ति की इकाई है, यानी कि जो पावर को आप मेजर करते हो किसमें करते हो? हार्स पावर में ही तो करते हो, अश्व शक्ति में ही तो करते हो। बराबर क्या होता है? 746 वाट। अब समुद्री मील क्या है भैया? कि नौ संचालन में दूरी की इकाई। समुद्र में जो, जिसे हम लोग नॉटिकल मील बोलते हैं, एक नॉटिकल मील बताओ कितने किलोमीटर के बराबर होता है? एक नॉटिकल मील माइल बताओ कि, कितने किलोमीटर के बता, बराबर होता है? बताओ भाई, कोई भाई बताओ। और सेल्सियस क्या ताप उष्मा की इकाई है? आप कहोगे नहीं, लगता तो है सेल्सियस उष्मा की इकाई, लेकिन उष्मा की इकाई नहीं है। सेल्सियस किसकी इकाई है दोस्त? सेंटीग्रेड किसकी इकाई होगी? तो आप कहोगे तापमान की, यानी कि टेम्परेचर की। ठीक है, जबकि अगर बात करें उष्मा की, यानी कि उष्मा को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हीट बोलेंगे। हीट बोलेंगे तो हीट की इकाई क्या होती है? हीट की इकाई आपकी होती है जूल। ध्यान रखना दोस्त, हीट की इकाई क्या होगी? जूल, ना कि सेल्सियस। ठीक है, देखने में तो लगता है कि एक समान है, कोई गलत नहीं होगा, लेकिन क्या है, जो सेल्सियस है वो किसकी है? तापमान की इकाई है, टेम्परेचर की यूनिट है, ना कि उष्मा की, ना कि हीट की। हीट की यूनिट क्या होती है? जूल होती है। एक पॉइंट यहीं से याद रख लेना कि भाई जो आपका क्या होता है, जो आपका हो गया हीट हो गया, एनर्जी हो गया, एनर्जी हो गया, वर्क हो गया, वर्क हो गया, इन तीनों की यूनिट ही क्या होती है? इन तीनों की यूनिट आपकी क्या होती है? जूल। जूल। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब अगर आपसे मैं कहूं कि आपको ऑप्शन में जूल दे ही ना, आपको तो बहुत रट्टा मारे हो कि जूल है, और आपको ऑप्शन में जूल दे ही ना, क्या कह दे? कह दे कि आपके ऑप्शन में आपको क्या दे दे? न्यूटन मीटर। क्या दे दे? न्यूटन मीटर। तो ये भी क्या होगा दोस्त? सही होगा, क्योंकि जूल को ही क्या बोल लिख सकते हैं, जूल को ही न्यूटन मीटर भी लिख सकते हैं। तो ध्यान रखना, अगर इन तीनों का यूनिट जूल है तो क्या होगा? न्यूटन मीटर भी होगा, ध्यान रखना। ठीक है, तो जूल को न्यूटन मीटर भी लिख सकते हैं। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन डी आपका यहां पर सही हो जाएगा। अगला है, साधारण बैरोमीटर में कौन से द्रव का प्रयोग होता है? बताओ भाई। तो जो साधारण बैरोमीटर होता है, बैरोमीटर किस लिए प्रयोग होगा? वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए। और साधारण बैरोमीटर में किस द्रव का प्रयोग होगा? तो आप कहोगे सर पारा का प्रयोग होता है, यानी कि मरकरी का प्रयोग होता है, जिसका सिंबल क्या होता है? एच जी होता है। ठीक है भाई, यहां तक कोई दिक्कत? हाँ, बहुत शानदार। रेल फैन क्लब का उत्तर है 1.852 किलोमीटर। हाँ भाई बिल्कुल, यहाँ पे लिख भी देता हूं ताकि आप इसको भी अपनी कॉपी में नोट कर पाओ, 1.852 किलोमीटर, ध्यान से। ठीक है, तो ये भी प्रश्न रेलवे के लिए इंपॉर्टेंट है। रेलवे में मेजरमेंट से प्रश्न आता है दोस्त, आपके ट्रेड में भले पूछे ना पूछे, लेकिन बेसिक साइंस सीबीटी वन में भी आएगा, सीबीटी टू में भी आएगा। तो कहीं अगर आप पढ़े हो वही प्रश्न टकरा गया तो कोई दिक्कत थोड़ी है, काटेगा थोड़ी अगर प्रश्न पढ़ लोगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपको बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है, which is not correctly matched. अब सेल्सियस बताइए क्या मापता है, टेम्परेचर अभी हम लोगों ने बताया तो ये तो सही है। किलोवाट आवर क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत यानी कि विद्युत ऊर्जा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। आप यहाँ पे जैसे लिखा है तो यहाँ पर आप इसको लिख सकते हो electrical energy, electrical energy, electrical energy किसको मेजर करता है, विद्युत ऊर्जा को मेजर करता है। आर एच फैक्टर क्या है, किससे संबंधित है, आर एच फैक्टर है आपका ब्लड से संबंधित। अब आर एच फैक्टर को, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आर एच फैक्टर को ही हम लोग बोलते हैं रीसस, रीसस फैक्टर। अब इंग्लिश में क्या होगा इसका स्पेलिंग मुझे नहीं पता, रीसस फैक्टर, ठीक है। जो एक रीसस नाम का जो मंकी था, बंदर था, उसी पर ये खोज किया गया था, ठीक है। रीसस नाम का जो मंकी था, बंदर था, उसी पर वैज्ञानिकों ने खोज करके ये रीसस फैक्टर निकाला था। रीसस फैक्टर क्या होता है भाई, जो आपने देखा होगा ब्लड ग्रुप होता है, ओ होता है, जैसे कि मान के चलो ब्लड ग्रुप मान के चलो मेरा ओ है, तो ओ पॉजिटिव भी होता है और ओ निगेटिव भी होता है। तो यही जो पॉजिटिव और निगेटिव है, यही क्या है, यही रीसस फैक्टर है। और वैज्ञानिकों ने यह बताया कि भैया जो पचासी प्रतिशत लोग हैं उनका रीसस फैक्टर कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, और पंद्रह प्रतिशत यानी कि वर्ल्ड में जितने लोग हैं पचासी प्रतिशत का क्या होगा, पॉजिटिव होगा, जैसे कि A positive, B positive, O positive, A B positive, और पंद्रह प्रतिशत लोगों का ही क्या होगा, निगेटिव में होगा। तो ये है आपका रीसस फैक्टर। और रिक्टर पैमाना क्या है भाई, आर्द्रता होगा क्या, नहीं। ह्यूमिडिटी को अभी हमने क्या पढ़ा था, ह्यूमिडिटी का हमने पढ़ा था हाइग्रोमीटर। तो यहां पर यही वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही सुमेलित नहीं है तो यही सही हो जाएगा। रिक्टर पैमाना क्या करता है, रिक्टर, रिक्टर पैमाना करता है भूकंप की तीव्रता, ठीक है, भूकंप की तीव्रता जो आपका अर्थ के अर्थक्वेक आता है उसकी क्या करता है, इंटेंसिटी को मेजर करता है, इंटेंसिटी, इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक, ठीक है। तो ये भाई ये वाला सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भैया बार बार वही कॉपी पेस्ट, वही कॉपी पेस्ट मत करो दोस्त, क्लास अब यही चलेगी, अब कहीं क्लास नहीं चलेगी, क्लास अब आपकी यहीं पर चलेगी, ठीक है दोस्त, ठीक है। अब क्लास आपकी यहीं पर चलेगी। एक बार दोस्त सुनो, बोल दिया दोस्त सुन लो, और बार बार कॉपी पेस्ट मत करो यार, ठीक है। क्लास आपकी जो चलेगी अब यहीं पर चलेगी और कहीं क्लास अब नहीं चलेगी, ठीक है। ये बात आप नोट कर लीजिए और इधर ध्यान दीजिए, ठीक है भाई इंद्रजीत भाई जी। तो ये आप नोट कर लीजिए और अब अगली बार से आप इस क्लास पर ध्यान देंगे, पढ़ने के लिए आएंगे, ठीक है दोस्त। चलिए चलिए अब देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट की इकाई होती है, यानी कि the unit of electron volt. अब यहाँ पे देखिए प्रश्न उल्टा पूछा है, यहाँ पे पूछा the unit of electron volt, तो जबकि इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है, खुद एक यूनिट है, किसकी, एनर्जी की यूनिट है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी यूनिट है, ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर लिख लीजिए। मैं आपसे कहूं एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर क्या होगा, 1.602 गुणते 10 के घाते 19, बताओ भाई क्या होगा, 1.602 गुणते 10 के घाते माइनस उन्नीस जूल आपका हो जाएगा। ठीक है, और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर क्या हो जाएगा, 1.602 गुणते 10 के घाते माइनस ट्वेल्व क्या हो जाएगा, अर्ग हो जाएगा, अर्ग। ठीक है, तो ये भी आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। ठीक है, केल्विन भी टेम्परेचर होता है, हाँ भैया केल्विन भी टेम्परेचर होता है, लेकिन वहां पर ऑप्शन में दिया नहीं था केल्विन। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित एसआई यूनिट में कौन सी सही सुमेलित नहीं है? ये आया शानदार और जानदार प्रश्न, बढ़िया प्रश्न है। अगर आप जल्दबाजी करोगे तो आप गलती कर जाओगे, और थोड़ा सा भी अगर आप विचार करोगे तो आप इस प्रश्न को सही कर रहे होगे। निम्नलिखित में से आपसे पूछा है कि निम्नलिखित एसआई यूनिट में कौन सी सही सुमेलित नहीं है। अब देखो जो कार्य का यूनिट होता है वो मैंने आपको बताया जूल, और जूल, जूल क्या होता है, एसआई यूनिट होता है। बल का यूनिट क्या होता है, न्यूटन। देखो इधर इंग्लिश वाले भी लिख लो। फोर्स का, फोर्स का जो यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है, और ये भी क्या होता है, एसआई यूनिट होता है। और मास का क्या होता है, केजी होता है, ये भी एसआई यूनिट होता है। लेकिन जो प्रेशर है दोस्त, प्रेशर का क्या होगा, प्रेशर का यहां पर दिया है डाइन, और प्रेशर के जो डाइन है वो क्या है, ये आपका सीजीएस सिस्टम में यूनिट है। और आपसे प्रश्न में क्या पूछा, आपसे प्रश्न में ये पूछा कि एसआई यूनिट में कौन सुमेलित नहीं, तो यही है, क्योंकि प्रेशर का यूनिट यहां पर किसमें दिया, जो डाइन है वो सीजीएस सिस्टम में दिया है। मैं आपसे कहूं कि प्रेशर का एसआई सिस्टम में जो यूनिट होता है, एसआई सिस्टम में वो क्या होता है, तो क्या कोई बता सकता है, कोई बालक बता सकता है दोस्त? तो क्या हो जाएगा, ये आपका पास्कल हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्त, ये आपका पास्कल हो जाएगा। दाब का जो एसआई यूनिट होता है वो आपका पास्कल होता है। बहुत ही शानदार प्रदीप, बहुत ही शानदार। ठीक है, चलिए चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है। अब भाई बता दो, अब बता दो दोस्त, अब गलत मत करना, अभी इतना ट्रिक बताया हूं। देखो समय मैंने आपको बताया कैसी है, अदिश राशि है, यानी कि कैसी है भाई, स्केलर क्वांटिटी है, तो ये तो होगी नहीं। जो चाल मैंने आपको बताई, स्पीड बताई, वो कैसी बताई, स्केलर क्वांटिटी बताई।
जो डिस्टेंस बताई वो क्या बताई, स्केलर क्वांटिटी बताई। और आपसे प्रश्न में क्या पूछा कि निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है, यानी कि वेक्टर क्वांटिटी है, तो भाई पूरा वह इसी में है, तो क्या हो जाएगा, जो विस्थापन है, जो डिस्प्लेसमेंट है, वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा सदिश राशि हो जाएगा, यानी कि वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगा। बताइए भाई यहां तक कोई दिक्कत, कोई समस्या? अब इस प्रश्न में समझाने की आवश्यकता तो नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूं सारी चीजें। ठीक है भाई, चलिए बहुत ही शानदार, कृष्ण कुमार शाह आपका उत्तर सही है। ठीक है, शुभंकर दास, सभी बच्चों का उत्तर लगभग सही है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला है क्यूसेक में क्या मापा जाता है। क्यूसेक, क्यूसेक में क्या मापा जाता है दोस्त ये बताओ। तो ये देखो इस, इसमें बेसिकली समझाने के लिए कुछ होता नहीं है, तो अब इसमें मैं क्या समझाऊंगा। क्यूसेक क्या है, यूनिट है, जिस यूनिट में समझाने वाला चीज था वो मैंने समझाया। तो क्यूसेक में क्या मापा जाता है, जल की शुद्धता नहीं, ठीक है, जल की गहराई नहीं, जल का बहाव क्या मापा जाता है, फ्लो ऑफ वाटर। क्यूसेक में क्या मापा जाता है दोस्त, फ्लो ऑफ वाटर को मेजर किया जाता है, पानी का जो बहाव है उसका मेजरमेंट किया जाता है। ठीक है, अब देखो यहां पर जल की शुद्धता अगर मैं आपसे कहूं, शुद्धता तो नहीं कह सकते, जहां तक मुझे याद है कि अगर O2 की मात्रा आपको मेजर करनी है, ठीक है, या शुद्धता ही मान के चलो, शुद्धता ही मान के चलो, तो जल की शुद्धता किसमें मेजर करते हो भाई बताओ, जल की शुद्धता किसमें मेजर करते हो, पीपीएम में करते हो क्या, पीपीएम। ठीक है, बताओ, कोई बताओ, इसको क्लियर करो कि जो जल की शुद्धता है वो पीपीएम में मेजर करते हो, और इसका अगर फुल फॉर्म है किसी को पता है तो बताओ इसका फुल फॉर्म। चलिए मैं आपको बता देता हूं, इसका फुल फॉर्म होता है पार्ट पर मिलियन। ठीक है, अब मुझे इसका भी क्लियर नहीं है कि जल की शुद्धता मेजर करते हैं कि जल की शुद्धता मेजर करते हैं कि O2 की मात्रा। जल की शुद्धता इससे मेजर करते हैं कि जल में जो है O2 की मात्रा को मापते हैं। यह भी मुझे थोड़ा सा क्लियर नहीं, मैं आपसे कहता हूं, बताइए अगर किसी को पता है तो। ठीक है, चलिए चलिए, बहुत शानदार भाई, बहुत अच्छी बात है। अगर आपके बानवे परसेंट आए क्लास करके ITI में, तो दोस्त कंपटीशन में भी आएंगे। ठीक है, क्योंकि देखो लिमिटेड कंटेंट हम लोग देते हैं, लेकिन जो कंटेंट देते हैं वो कोशिश करते हैं वो बेहतरीन हो। ऐसा नहीं है कि जैसे कि बहुत से चैनल, जो चैनल था जिसपे मैंने छोड़ा, जिसका बच्चे अभी नाम ले रहे थे, तो वहां पे यही था यार कि मतलब शुरू इतनी सारी चीजें कर दी और बच्चों को कोई कंटेंट मिल नहीं पा रहा है। ठीक है, जो बच्चे जुड़े हैं वो जानते होंगे। तो अब यहाँ पे क्या है कि कंटेंट आपको लिमिटेड मिलेगा, कम मिलेगा, लेकिन जो कंटेंट मिलेगा वो बेहतरीन होगा। ठीक है, चलिए, यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? तो भैया चाहे जो ऊर्जा हो, चाहे यांत्रिक ऊर्जा हो, मैकेनिकल एनर्जी हो, चाहे काइनेटिक एनर्जी हो, चाहे आपकी पोटेंशियल एनर्जी हो जिसे हम लोग स्थितिज ऊर्जा बोलते हैं, सबकी जो एसआई यूनिट होगी वो क्या होगी, वो जूल होगी। क्या होगी? जूल होगी। और अगर जूल को आप क्या लिखोगे, जूल को आप लिख सकते हो न्यूटन मीटर। कहोगे न्यूटन मीटर आया कहां से?
न्यूटन मीटर आया कहां से? तो न्यूटन मीटर आया भाई कार्य से। कहां से आया? कार्य से। कार्य क्या होता है, यानी कि अगर आप कहें वर्क को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो वर्क को आप लिख सकते हैं, वर्क को आप लिखते हो ना F S cos theta, F S cos theta, जहां पर एफ क्या है, आपका फोर्स है, ठीक है, एस क्या है, विस्थापन है, यानी कि जिसे हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं? डिस्प्लेसमेंट। अब पता तो है ना भाई, लिख दे रहा हूं, फोर्स का बल हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट का क्या हो जाएगा, विस्थापन, तो विस्थापन, ठीक है। तो अब बल का यूनिट क्या है, फोर्स का यूनिट क्या है, न्यूटन, और डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर। तो यहीं से आपका मिल जाएगा वर्क का यूनिट क्या हो गया, जूल, और जूल को ही क्या लिख सकते हैं, न्यूटन मीटर, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, लंबाई की सबसे छोटी इकाई क्या है? अब यहां पर आपको इस ऑप्शन में देख के बताना है, इस ऑप्शन में क्या होगा। थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, एक दो दिन में सही हो जाएगा, टाइपिस्ट अभी थोड़ा हमारा कम अभ्यस्त है, वो एक दो दिन में सही हो जाएगा। तो जैसे ये फर्मी मीटर, ये सारी चीजें सही हो जाएंगी, उसके लिए आप परेशान मत होइएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर लंबाई की सबसे छोटी इकाई क्या होती है दोस्त? अगर इस ऑप्शन के देखें तो माइक्रोन बराबर क्या होता है, टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, ठीक है। नैनोमीटर बराबर क्या होगा, टेन की power minus nine metre. Fermi metre बराबर क्या होगा, टेन की पावर माइनस पंद्रह मीटर। तो सबसे छोटा क्या होगा, देखो माइनस में जो ज्यादा रहेगा वो क्या होगा, सबसे छोटा होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए, बहुत शानदार, विकास शर्मा का उत्तर यहाँ पर सही है, शुभंकर दास भी सभी उत्तर सही दे रहे हैं। बाकी सभी लोग उत्तर दीजिए भाई, जिनका नाम नहीं ले पा रहा हूं उनका नाम आज नहीं तो कल मैं लूंगा ही, आप लेते देते रहिए प्रश्न का उत्तर। और 87 लाइक्स पहुंच गए यार, तो 100 भी कर दो यार, क्यों 100 में थोड़ा सा कम है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक उष्मा की इकाई नहीं है? उष्मा, उष्मा यानी कि हीट, ठीक है, उष्मा यानी कि हीट। देखो बच्चा, जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं वो अपना इधर पढ़ते रहना आराम से। Which one of the following is not a unit of heat, कोई दिक्कत कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। अब कैलोरी है तो भाई ये भी हीट की है, किलो कैलोरी किलो जूल ये है। वाट क्या है, वाट हमारी हीट की यूनिट नहीं है, उष्मा की इकाई नहीं है। हीट की यूनिट, वाट किसकी यूनिट है, तो आप कहोगे शक्ति की, यानी कि किसकी दोस्त, पावर की। किसकी, पावर की, ठीक है। अब मैं आपसे कहूं भाई, यहां से भी कुछ प्रश्न पूछता है, इसको भी लिख लो। मैं आपसे कहूं कि एक कैलोरी बराबर, एक कैलोरी बराबर कितने जूल, तो आप कहोगे 4.18, बाकी आगे लिख लेना। सीधा सीधा क्या होता है वो 4.1, 4.2 जूल हम लोग लिखते हैं। एक कैलोरी बराबर कितना आया, 4.18 जूल। लेकिन मैं आपसे कहूं भाई कि एक जूल बराबर कितने कैलोरी, ठीक है, एक जूल बराबर कितने कैलोरी, तो निकाल तो यहीं से सकते हो, लेकिन याद ही कर लो, एग्जाम में क्या मतलब कैलकुलेशन करोगे। तो एक जूल बराबर होता है 0.24 कैलोरी, ठीक है, एक जूल बराबर एक जूल बराबर जीरो पॉइंट, पॉइंट दिख रहा है कि नहीं, जीरो पॉइंट टू फोर क्या हो जाएगा, कैलोरी आपका हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्लास बी की आग को नियंत्रित करने के लिए किस अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? अब यहाँ पर मैंने प्रश्न को जानबूझ के डाला क्योंकि मुझे पता है कि आप डाउट में इस प्रश्न को देख के आओगे, यानी कि आपको क्या होगा इस प्रश्न को देखने के बाद कि आपने जो रटा है वो तो अप्लाई ही नहीं हो रहा है, तो ऐसी दशा में क्या करेंगे। जैसे देखो यहां पर क्लास बी फायर, अब सबसे पहले अभी मैं class A, class B, class C, class D बता दूंगा आपको। पानी, कार्बन टेट्राक्लोराइड, वुड चिप्स और CO2। तो यहां पे ध्यान से समझना कि सबसे पहले शॉर्ट में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि जो आपकी क्लास ए है, क्लास ए फायर में किससे लगी आग आती है, तो आप कहोगे वुड हो गया, वुड हो गया, क्लॉथ हो गया यानी कि कपड़ा हो गया, पेपर हो गया, ठीक है, पेपर हो गया, और यहाँ पे हिंदी में लिख लो कूड़ा करकट, ठीक है, या जिसे हम लोग गार्बेज बोलते हैं, ठीक है, कूड़ा करकट को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, गार्बेज शायद बोलते हैं, ठीक है। क्लास बी में क्या हो गया, क्लास बी में जो आपके लिक्विड, लिक्विड फ्यूल हैं, लिक्विड ईंधन है, द्रव ईंधन है, उससे लगी आग आती है। जैसे कि आपका क्या हो गया, पेट्रोल हो गया, ठीक है, आपका डीजल हो गया, ठीक है, केरोसिन हो गया, ये सारा कुछ आता है। तो अब यहां पर देखो क्लास सी भी लिख लो, क्लास सी, क्लास सी में क्या हो जाएगा भाई, गैस से लगी आग, गैस से जो लगी आग होती है, गैस, जैसे आपको मान के चलो आपके घर में आग लग जाए एलपीजी, अरे यार मतलब आपके घर में ना लग जाए, मतलब मान के चलो कहीं आग लग गई है एलपीजी से, ठीक है, मैं एग्जांपल देता हूं तो आपको लोगों को ही उठा के देता हूं, तो आज भी यही निकल गया कि आपके घर में आग लग जाए, लेकिन दोस्त ऐसा ना हो, ये निकल गया, ठीक है, एलपीजी हो गया, सीएनजी हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो गैस से अगर कोई फायर लगी है, गैस से कोई आग लगी है, तो क्लास सी में रखी जाएगी। और आपकी क्लास डी में कौन सी रखी जाएगी, क्लास डी में आपकी रखी जाएगी इलेक्ट्रिकल फायर, इलेक्ट्रिकल फायर, ठीक है, इलेक्ट्रिकल फायर और रासायनिक धातुओं से लगी आग। अभी मैं आपको ये बताऊंगा अभी आगे, ठीक है, ज्यादा डिटेल में तो नहीं बता पाऊंगा। रासायनिक धातुओं से लगी आग, यानी कि इसको इंग्लिश वाले बच्चे क्या लिख लेंगे, केमिकल मेटल, केमिकल या आप रासायनिक क्या बोल सकते हो, केमिकली अनस्टेबल मेटल जो होगा। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे कि आपका फास्फोरस हो गया भाई, फास्फोरस को भी ले जाओ जलने लगता है, फास्फोरस हो गया, और इसमें क्या हो जाएगा, और एक आग जो जैसे हवा में ले जाओ तो जलने लगता है, तो अगर इनसे कोई आग लगती है तो उसको क्लास डी में रखते हैं। अब देखो यहाँ पर एक्सटिंग्विशर, जो फायर एक्सटिंग्विशर प्रयोग किए जाते हैं, यानी कि अग्निशामक यंत्र, आग को बुझाने वाला जो यंत्र है उसको हम लोग हिंदी में क्या बोलेंगे? अग्निशामक यंत्र, और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? फायर एक्सटिंग्विशर। तो इसमें क्या होगा? क्लास ए फायर को बुझाने के लिए कौन सा? Soda acid. Class B fire को बुझाने के लिए यहां पर क्या होगा? Foam, foam fire extinguisher. Class C को बुझाने के लिए क्या हो जाएगा? क्लास सी को बुझाने के लिए बताओ क्या हो जाएगा? Dry powder, dry powder fire extinguisher. और क्लास डी को बुझाने के लिए क्या हो जाएगा? हैलोन, या जिसी को हम लोग क्या बोलते हैं? सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर। अब आप कहोगे सर हमने तो हमेशा पढ़ा फोम, और फोम ऑप्शन में है नहीं, तो क्लास बी फायर को उठा, जब मतलब नहीं अगर फोम ऑप्शन में है तो क्या मार देना भाई? CO2 मार देना, CO2। क्योंकि देखो ज्यादातर जो जितने भी हमारे एक्सटिंग्विशर होते हैं, जितने भी हमारे अग्निशामक यंत्र होते हैं, उसमें क्या होता है दोस्त कि जब देखो दो तत्व होते हैं, जैसे कि सोडा एसिड में मैंने आपको बताया कि सोडियम बाइकार्बोनेट होता है और आपका एसिड होता है। इसी तरीके से इसमें जो बी वाले में होता है एल्यूमिनियम सल्फेट होता है और एक पदार्थ होता है। तो इन दोनों को मिलने पर जब रिएक्शन होता है तो ज्यादातर में 90% जो हमारे अग्निशामक यंत्र हैं उसमें क्या निकलती है? CO2 gas निकलती है। और CO2 gas क्या होती है? CO2 gas होती है दोस्त, इसका रीजन यह है कि ऑक्सीजन से भारी होती है, ऑक्सीजन से भारी, भारी यानी कि हैवियर देन ऑक्सीजन। तो क्या होगी, जहां पर आग लगती है, जैसे कि देखो यहां पर आग लगी, यहां पर आग लगी, तो जब CO2 आप इसके ऊपर डाल दोगे तो CO2 भारी होने के कारण नीचे इस तरीके से बैठ जाती है। और यहां पर आपका क्या है, जो आपका यहां पर जब बैठ जाएगी तो जो बाहर की एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है, एटमॉस्फेरिक जो ऑक्सीजन है वो आग के संपर्क में नहीं आने पाएगी, फायर के संपर्क में नहीं आ पाएगी। तो फायर जलेगी कैसे भाई? ऑक्सीजन ना तो मोमबत्ती वाला एक्सपेरिमेंट किए हो गया आपने, तो फायर अगर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो आग स्वतः बुझ जाएगी। तो यहां पर आप क्या मारोगे, यहां पर आप मारोगे CO2। क्या मारोगे? CO2। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि अग्निशामकों में पाए जाने वाले कार्बन सीटीसी का क्या अर्थ है। वही जो मैंने अभी आपको बताया हैलोन अग्निशामक, या जिसे हम लोग बोलते हैं सीटीसी अग्निशामक यंत्र, सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर, उसका फुल फॉर्म होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड। यानी कि जो आग को बुझाने वाला होता है उसमें सीटीसी भरा होता है, तो सीटीसी ही केमिकल का नाम है, इसी के लिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर भी बोलते हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा, carbon tetrachloride CTC fire extinguisher. चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्लास डी आग बुझाने वाले यंत्र पर सामान्यतः एक रसायन प्रयोगशाला में पाए जाते हैं, यानी कि जो केमिकल लैब है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि भाई जो रासायनिक धातुओं से लगी आग है उसको भी बुझाने के लिए हमारा जो हैलोन अग्निशामक का उपयोग किया जाता है। तो क्लास डी आग बुझाने के लिए सामान्यतः एक रसायन प्रयोगशाला में पाए जाते हैं। यह वह आग है जिसमें दहनशील धातुएं जैसे कि मैग्नीशियम, टाइटेनियम, पोटेशियम और सोडियम शामिल है।
रासायनिक धातुओं को बुझाने के लिए किसका उपयोग करेंगे आप? हाइलोन या सीटीसी अग्निशामक, सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर का उपयोग करेंगे। ठीक है, चलिए अब देखिए क्या है, इस पे एक सिंबल भी बना रहता है। देखो हैंड वाला सिंबल तो मैं आपको पढ़ाऊंगा ही, हैंड वाले जो सिंबल पूछे जाते हैं वो मैं आपको पढ़ाऊंगा ही। और यहाँ पर क्या है, कुछ ऐसे आपके चिन्ह भी बने रहते हैं। क्या बने रहते हैं? चिन्ह भी बने रहते हैं, ज्योमेट्रिकल साइन भी बने रहते हैं। तो उस साइन को आपको बताना है। क्लास डी पर कौन सा बना रहता है दोस्त? पीला सितारा यानी कि येलो स्टार बना रहता है। क्या बना रहता है? येलो स्टार बना रहता है। क्लास ए पर क्या बना रहता है दोस्त? ग्रीन ट्रायंगल। ग्रीन ट्रायंगल किस पर बना होगा? जो क्लास ए फायर का आपका एक्सटिंग्विशर होगा, जो क्लास ए फायर का आपका एक्सटिंग्विशर होगा उस पर क्या बना होगा? ग्रीन ट्रायंगल, हरा त्रिभुज बना होगा। लाल वर्ग किस पर बना होगा? क्लास बी पर बना होगा। किस पर बना होगा? क्लास बी पर। नीला वृत्त किस पर बना होगा? जो क्लास ए फायर का, क्लास ए का जो फायर एक्सटिंग्विशर रहेगा, क्लास ए का जो फायर एक्सटिंग्विशर रहेगा उस पर क्या बना रहेगा? ठीक है, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया क्या भाई? हरा त्रिभुज क्या होगा? हरा त्रिभुज यहाँ पे लिख लीजिए, ग्रीन ट्रायंगल क्लास ए है, लाल वर्ग है, ये क्लास सी हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? ये आपका क्लास सी हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा? क्लास डी आपका हो जाएगा। ठीक है, तो ये ज्योमेट्रिकल साइंस आप याद रखेंगे। सीआईटीएस करना चाहते हैं, करना चाहते हैं तो भैया कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सीआईटीएस का एंट्रेंस एग्जाम होगा, एंट्रेंस एग्जाम निकालेंगे और उसके बाद आपका एडमिशन एनएसटीआई या आईटीओटी कॉलेज में हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली, कोई समस्या वाली बात नहीं है उसमें। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि सुरक्षा उद्देश्य के लिए विद्युत वायरिंग में प्रयुक्त एमसीबी का पूर्ण रूप क्या है। एमसीबी आप लोगों ने सुना होगा घरों में बहुत कि एमसीबी गिर गई। ठीक है, जैसे कोई लोड पड़ता है तो आप लोग कहते हैं अरे एमसीबी गिर गया होया, मान लो कि यूपी में कहते हैं अरे एमसीबी गिर गई होगी उसको सही कर दो। ठीक है, तो मतलब फिर से उसको उठा दो। तो एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्त? मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। तो जब कोई अनवांटेड लोड पड़ता है आपकी सर्किट पर तो ये क्या कर देता है, ये सप्लाई को कट कर देता है और आपके जो भी इक्विपमेंट्स लगे हैं उस सर्किट में उसको जलने से बचा लेता है। तो ये एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्त? मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। ग्रीन वाला क्लास डी होगा सर, ग्रीन वाला क्लास डी होगा नहीं भैया, ग्रीन वाला क्लास डी नहीं होगा। मैं आपको ये बता रहा हूं, ध्यान से समझो कि जो हैंड है सिंबल है वो अलग कलर का होता है। यहां पर आपसे क्या पूछ रहा है? ज्योमेट्रिकल साइन पूछ रहा है, ज्यामितीय प्रतीक पूछ रहा है। तो ज्यामितीय प्रतीक क्या होगा दोस्त? ज्यामितीय प्रतीक आपका यही होगा, परेशान मत हो इसके लिए, यही सही है। ठीक है, चलिए अगले और लास्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि क्लास ए टाइप अग्नि के लिए ईंधन है, यानी कि जो क्लास ए फायर लगती है वो किसके कारण लगती है, किसके कारण लगती है?
तो आप क्या कहोगे? मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया था, यहाँ पर अभी आपको बताया था भाई कि यहाँ पर देखो जो क्लास ए फायर है वो वुड, क्लॉथ, पेपर, कूड़ा करकट, इन सभी के कारण लगती है, इन सभी के कारण आपकी क्लास ए फायर लगती है। तो यहाँ पर देखो ये है आपका क्लास ए टाइप अग्नि के लिए जो ईंधन है वो क्या है, कास्ट है, यानी कि वुड है, वुड है आपका, क्लोथ है, पेपर है, ठीक है, गार्बेज है, कूड़ा करकट है, ये सारी चीजें क्लास ए फायर के लिए जिम्मेदार होती हैं। ठीक है भाई, तो ये था हमारा आज का टॉपिक, ये था हमारा आज का 20 प्रश्न। कल मिलेंगे 20 प्रश्नों की एक नई श्रृंखला के साथ, थोड़े अच्छे प्रश्न होंगे, थोड़े से इससे लेवल अधिक होगा। अगली क्लास होगी उसमें थोड़ा सा लेवल और अधिक होगा, उसकी अगली क्लास में थोड़ा सा लेवल और अधिक होगा, और इस तरीके से हम लोग जब क्लास करेंगे तो एक अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी विथ एक्सप्लेनेशन। थियरी दोस्त पढ़ना होगा तो बहुत ही नॉमिनल चार्ज रखा है, कोर्स को ज्वाइन कर लेना और क्वेश्चंस यहाँ पर कर लेना। ALP technician जो मुख्य टारगेट है वो आपका निकलेगा। और जो सेल की वैकेंसी अभी आई हुई है, सेल इसको में आप लोगों ने फॉर्म अगर भरा हो, एनपीसीआईएल की भी वैकेंसी आई है तारापुर में, मैंने आपको बताया, उसका शॉर्ट नोटिस भी मैंने डाल दिया था, अभी फुल नोटिफिकेशन उसका नहीं आया है, जैसे ही आएगा उसका वीडियो बना दूंगा, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, ITI तो रहेगा ही लेकिन उसमें एज क्या है, ITI मतलब क्या रहना चाहिए, एससीवीटी एनसीवीटी, सारा कुछ आपको अपडेट दे दूंगा। तो उस फॉर्म को भी आप भर देना, 28 फरवरी उसका लास्ट डेट है, अभी आया नहीं, अभी उसका शॉर्ट नोटिस आया है, अभी जैसे उसका फुल नोटिफिकेशन आएगा उसका वीडियो बना दो। तो ये कुछ वैकेंसी है FITTER/मशीनिस्ट वाले, टर्नर वाले बच्चों के लिए, तो इसको आप अच्छे से लगे रहिए, तैयारी करते रहिए दोस्त, हमारे साथ मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेहनत करते रहिए, और 2023 में आपको सिलेक्शन लेना है, इस लक्ष्य के साथ तैयारी करिए, ठीक है। क्योंकि अगर दोस्त ये साल चला गया तो फिर बहुत और मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है, क्योंकि इस साल जितनी वैकेंसी आ रही है, फिर 2024 में चुनाव खत्म हुआ तो फिर समझ लो बंदी है कहानी, कहानी खत्म ही है। आ गई तो किस्मत की बात है, नहीं आई तो फिर आप बैठे रहोगे। तो इस वजह से अभी से लग जाओ, अभी साल की शुरुआत है, आज 1 फरवरी है, एक महीना निकल गया, 11 मंथ और है। मैं अपने हर वीडियो में कहता हूं कि दोस्त थोड़ा सा लगो, मेहनत करो, इस साल ये कोशिश करो, मतलब एक लक्ष्य बनाओ कि इस साल हमको कहीं ना कहीं, चाहे एलपी हो चाहे एनपीसीआईएल हो, कहीं ना कहीं एक जुगाड़ कर लेना है अपना सरकारी नौकरी का, लेकिन उसके लिए दोस्त लगातार परमानेंट मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए हमारी बुक भी जल्दी आ जाएगी। एनसीएल की वैकेंसी कब तक आएगी दोस्त? एनसीएल में देखो यार बहुत थोड़ी सी दिक्कतें चल रही हैं। एनसीएल का इंटरनल मैं आपको बता देता हूं कि एनसीएल में जो सरप्लस वर्कर थे, जैसे एनसीएल है कोल इंडिया की एक हमारी डिवीजन है, एनसीएल है, एसईसीएल है, बहुत से ऐसे डिवीजन है, 10 से 12 डिवीजन होंगे शायद। तो जो भी जहां पर सरप्लस कर्मचारी हैं, यानी कि जहां पर क्या हो गया कि प्रोडक्शन उनका उतना ज्यादा नहीं हो रहा है लेकिन उन्होंने रिक्रूटमेंट ज्यादा कर लिया है, तो कोल इंडिया ने ये इंटरनल ये कहा है कि भाई आप अपनी एक डिवीजन से किसी भी डिवीजन में, जैसे मान के चलो कोई एनसीएल में है, ठीक है, वहां पे एनसीएल कर्मचारियों की संख्या एनसीएल ने बता दी सौ ज्यादा है, अगर कोई जाना चाहे एनसीएल से एससीएल में, यानी कि साउदर्न कोलफील्ड लिमिटेड में जाना चाहे तो वो अपना ट्रांसफर वहां करा ले। तो इस तरीके से जो एक दो डिवीजन तीन डिवीजन में सरप्लस कर्मचारी थे उनको इधर से उधर घुमा के वो अपना जो स्टॉक है वो मैनेज कर ले रहे हैं। तो दोस्तों वैकेंसी कब तक आएगी ये कहना मुश्किल है, अगर फरवरी मार्च तक आने की उम्मीद है, अगर आ गई तो समझ लो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो आज की क्लास यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नए प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। सेशन से आप जुड़े, सेशन से आप सभी को जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।